अल्फबेट सीरीज का 6 मोडल डिसकस करते हैं जहां पर हमें एक वर्ड दिया होगा और हमें उस वर्ड को अल्फबेटिकल अरेंज करना है और हमें यह बताना है कि कितने वर्ड सेम पोजिशन पर ही हैं इससे लेड़े एक्जाम्पल करते हैं यहां पर कोशन है if the letter of the word banker are arranged in alphabetical order then how many letters will be as far away from the beginning as they are in the given word ठीक है तो हमें यहां पर वर्ड दिया होगा banker और हम इसे alphabetical order करना और हमें यह बताना है कि कितने वर्ड सेम पोजिशन पर हैं तो अगर हम बेंकर वर्ड को देखें अगर हम इने alphabetically arrange करें alphabetically यानि कि first a second b c d e इस तरह से arrange करें तो first a then b b के बाद e then k फिर n और r ठीक है अब हमने यह alphabetically arrange किये है arrangement के बाद जो letter सेम पोजिशन पर ही है वो है k ठीक है इसकी position नहीं change हुई है on r तो यहाँ पर हमारे पास two letters है ऐसे जिनकी position चेंज नहीं हुई है तो हमारा answer होगा यहाँ पर two ठीक है तो और कोई भी letter नहीं है ऐसा जिनकी position यहाँ पर same ही रही हो almost और और सब की position है वो आगे पीछी हुई है ठीक है तो दो ही letter है यहाँ पर जिनकी यह same position है तो इसका answer होगा हमारे पास two तो यह topic था हमारे पास alphabet series का ठीक है ध्यान रहें कि जो alphabet है यह हमारी vocabulary पर depend करता है कि हमारी vocabulary कितनी strong है अगर आप इसे related question को 30 to 40 seconds में solve कर सकते हैं तो आप इन सराई question को pick कीजिए otherwise आप leave कर दीजिए इन question को time waste करने से अच्छा है कि हम leave करते किसी और question पर अपना time लगाए जो हमें आते हैं तो आप इस पर भी अच्छे से practice कीजिए वैसे तिन question को करने में बहुत ही थोड़ा time चाहिए होता है कुछी second में इनके answer जो हम find out कर सकते हैं तो मिलते हैं next session में thank you